स्वागत है दोस्तो रेल फैंस आसाम यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज की वीडियो में में आप लोगों के साथ शेर करने जाना है बाउट दिक गौहाटी से लेके लोकमाई या तिलर तक चलने वाला जोगी एक्सप्रेस ट्रेंड है तो दोस्तो यह एक्सटेंड कर जा गया है तिल दिब्रोगर बानीपूर तक जिहां दोस्तो तिल बानीपूर रेली स्टेशन तक ही एक्सटेंड कर जिया गया है तो इन डिटेल में बात करेंगे अबाट इस्टो पेजे साथ ही कंपोजिशन कितने कोचिस का एक्चुली में ट्रेंड होने वाला है और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि ऐसे इन्फोर्मेटिव कंटेंस में लात रहता हूं दोस्तो तो सबसे पहले में आता हूं ट्रेंड नंबर की और दोस्तो तो इसका डिब्रुगर से ट्रेंड नंबर होने वाला है 15646 15646 फ्रम दिब्रुगर बानीपूर इसका ट्रेंड नंबर होने वाला है और लोकमाहिन तिलक से इसका ट्रेंड नंबर होने वाला है 15645 15645 फ्रम लोकमाहिन तिलक से ट्रेंड नंबर होने वाला है और दिब्रुगर से इसका 20 जुलाई से और 20 जुलाई से का पहला जर्नी है फ्रम दिब्रुगर से और साथि तो अभी आते हैं जो किस्टो पेज़ेस तो दिब्रुगर से इसका छड़ा जाएगा देन न्यू तिन शुक्या सिमोलगोडी मौरी औनी फरकाटिंग दिमापूर दिफू लंदिंग हो जाए गवाहाटी उसके बाद न्यू बंगाए गाउं न्यू कोज बिहार न्यू जाएगा इड फ्राइड़ यानि दो दिन का ट्रिफ है बेट्वीन दिब्रुगर औन लोगमहिन्य तिलक की बीच में है जी जूसतो दो दिन लगने वाला है तो जैसक मैंने भी बोली था तो दिब्रुगर से एवरी संड़े एड़ी संड़े एड़ी संड़ें दिभ्रुगर्ट तो कमर्चिल इसका बात आता है तो कमाइख्या, रंग्या, बॉर्पेटा रोट, कोक्राजार, नियू अलिपूरद्वार, धुग्गुरी, किशन गंज, बर्सोई, एंड कतिहार, और साथ ही कॉम्पोजिशन है टोटेल 22 कोचिस का, जियां दोस्तों, टोटेल 22 कोचिस का ये ट्रेन होने वाला है, और एराइवल एंड डिपार्चर तामिंग के तरफ अभी आते हैं दोस्तों, तो दिभ्रुगर्ट से जिसे कि मैंने बोली दिया, फाइव अक्लॉक्स का मॉर्निंग में डिपार्चर है, तो मिनिट का होल्ट है, 8.15 पर फ्रम सिमोले गुडिस का डिपार्चर है, देन मोरियोनी पहुंचा दे जाएगा, मॉर्निंग 9.05 पर नौ बज कर पांच मिनिट में, और इसे ही जो कि अधर इस्टोपेजेस है, आप लोग अच्छे से देख लीजे, मैजर एंड कॉमर्श का तो अभी टाइमिंग्स का इस लीट में नहीं, आप लोग IRCTC के बूकिंग में देख सकते हैं, नहीं तो NTS वेबसाइट में भी आप लोग देख सकते हैं, सभी स्टोपेजन का जो कि arrival and departure है, नहीं, commercial इस्टोपेज का departure आप लोग देख सकते हैं, arrival and departure और साथी major नहीं देख सब्सक्राइब का लिए और साथी चैनल को भी सबस्क्राइब कर लिए क्यूंकि और ऐसली अपडेच आता रहेगा दूस्तों, और electrification अपडेच भी बहुत जलदार है दोस्तों मैं पहले ही बोल दूं, तो electrification अपडेच बहुत ही एक grand electrification update आने वाला है अभी इस चैनल पर तो make sure you are subscribing to this channel तो आज के इस फिर्म में इतना ही धन्यवाद दोस्तों